हाय गाइस, मैं हूं नीतू और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं यहां पर चॉकलेट केक बनाने जा रही हूं। तो चलिए देखते हैं अपने चॉकलेट केक की रेसिपी, किस तरह से मैं चॉकलेट केक बनाती हूं। आइए दोस्तों, ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर एक कप मैदा लिया है। मैं यहाँ पर आधा कप मैदा और यहाँ पर ऐड करूँगी। ये देखिए, आधा कप मै-, मैदा मैंने और यहाँ पर ऐड किया है। और मैंने एक कप यहाँ पर शुगर, पिसी चीनी ले रखी है, जिसे आप घर में पीस चीनी को पीस करके पाउडर बना सकते हैं अगर आपके पास ना हो तो। और यहाँ पर मैंने तीन चम्मच कोको पाउडर ले रखा हुआ है। थोड़ा सा मैंने बेकिंग पाउडर यहाँ पर यूज़ किया, थोड़ा सा मैंने बेकिंग सोडा यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। ये देखिए दोस्तों, मैंने baking soda and baking powder दोनों यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा सा ऐड कर दिया है। छोटी चम्मच से एक चम्मच मैंने ऐड किया हुआ है। और ये देखिए, अब मैं इन सभी मिक्सचर को एक साथ छान लूँगी ताकि इसमें जो भी गुठलियाँ होंगी वो बाहर छन जाएंगी। और ये देखिए, ये देखिए इतना मटेरियल जो है वो बाहर आ गया है। और अब मैं यहाँ पर इसमें वन थर्ड कप यहाँ पर मैं, अ, ऑयल डालूँगी। आपको ऑयल ऐसा डालना है जिसमें ऑयल की अपनी खुशबू ना हो, क्योंकि केक में वो खुशबू जाएगी तो वो केक अच्छा नहीं बनेगा। और यहाँ पर मैंने नमक डाला हुआ है थोड़ा सा एकदम इसके टेक्सचर के लिए, और इससे जो इसका टेस्ट है वो बहुत ही इन्हेंस हो जाएगा। और इन सभी को मैं अब एक मिक्सचर बैटर तैयार करूँगी। ये देखिए दोस्तों, जिस कप से मैंने मैदा लिया था उस कप से मैंने एक कप पानी लिया हुआ है और धीरे-धीरे मैं इसे इसका बैटर तैयार करूँगी ताकि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े। इसीलिए मैं इसमें धीरे-धीरे पानी डालूँगी। अगर आप एक साथ पानी डाल देंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे, जिसको आपको हटाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसीलिए आप इसमें धीरे-धीरे पानी ऐड करिएगा और इस तरह विस्क की हेल्प से इसका बैटर, स्मूथ बैटर तैयार कर लीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने स्मूथ बैटर तैयार कर लिया और इसमें मैंने पूरा एक कप पानी का यूज़ किया हुआ है इस बैटर को बनाने के लिए। और ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर एल्यूमिनियम का एक पतीला ले रखा है। मैं उसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप बटर पेपर का यूज़ कर लीजिएगा। मेरे पास नहीं था, लॉकडाउन चल रहा है तो मैं सामान बाहर से ला नहीं पा रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर ऑयल से ग्रीस कर लिया। और अब मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर दिया है ताकि जो हमारा, अ, केक है वो नीचे बेस में चिपके नहीं और ईज़िली और इस तरह से आप टैप करके एक्स्ट्रा मैदा जो होगा उसे बाहर निकाल दीजिएगा। और ये देखिए दोस्तों, मैंने जो बैटर तैयार किया था इस तरह से आपका बैटर गिरना चाहिए इसमें। उस बैटर को मैंने इसमें ऐड कर दिया है, मैंने अपने पतीले में डाल दिया है। सभी बैटर को इस तरह से आप टैप कर दोगे ताकि इसमें जो एयर बबल्स हैं वो बाहर आ जाएं। और मैंने, मैं यहाँ पर अपना केक तवे पर बनाने जा रही हूँ, तो मैंने तवे को पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था। और हमारा तवा नौ, आपको मीडियम फ्लेम पर इसे प्री हीट करना है। और ये देखिए मेरा तवा जो है वो प्री हीट हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर केक रख रही हूँ। ये देखिए अब मैं इसे कवर कर दूँगी। अब मैंने केक को अपने लो फ्लेम पर मुझे पकाना है। आप फ्लेम लो रखिएगा और इस तरह से आपको तीस से चालीस मिनट के लिए अपने केक को पका लेना है। और तीस से चालीस मिनट के बाद हम देखते हैं कि हमारा केक क्या बन करके रेडी हो चुका है। वाह, ये देखिए हमारा केक बन करके बिल्कुल रेडी हो चुका है। आइए हम देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, मेरा स्पून एकदम साफ़ निकल आया, यानी कि हमारा केक जो है वो बन करके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस केक को अच्छे से ठंडा करने के बाद इसे निकालूंगी। दोस्तों मैंने यहाँ पर एक गलती ये कर दी कि मैंने इस केक को रात, रात में बनाया था और मैंने इसे मॉर्निंग में निकाला, तो यहाँ पर जो है वो केक मेरा आसानी से निकल नहीं रहा था फ्रेंड्स। तो इस वजह से मुझे काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी इसे निकालने के लिए। आप इस तरह से बिल्कुल नहीं करिएगा, आप केक के ठंडा हो जाने पर उसे निकाल लीजिएगा। और ये देखिए दोस्तों, मैंने इस तरह से अपने केक को डेकोरेट कर लिया है चॉकलेट सिरप से, कोकोनट पाउडर से एंड चॉकलेट से, टूटी फ्रूटी से। इस तरह से आप जिस तरह से डेकोरेट करना चाहें आप उस तरह से डेकोरेट कर सकते हैं। दोस्तों ये केक मैंने मदर्स डे के लिए बनाया था, तो अगर आप चाहें तो इस तरह से केक ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए friends, thank you for watching me friends.